आप ग्याइस ऐसा जूस बनाने शिखाएंगे आप लोगों को कि कहिए आने जूस पी के जैसा जूस आप पीजिएगा तो अनेको बिमारी से छुट करा अब देखते हैं एलो वीरा मेरा कौन साथ ठोस है यह सकते हैं एलो वीरा का गाचा गया है बहुत आडली हो गया है इसमें दब्बा छोटा है और एलो वीरा बड़ा हो गया है यह फैल जाता इतना नहीं है तो हम काटेंगे यहां से इसका काटेंगे जेकिए यह पथल चूर का गाच है अगला वीडियो हम बताएंगे मिर्ची के बिशे में देख सकते हैं यह है एलो वीरा और यह है आमला आमला एलो वीरा काज बनेगा जूस आइप देख सकते हैं कैसा इसमें रस भरा हुआ है पूरा है इलो बीराँ में और इसका अनेकों फैदा है सरीर में अगर आपको ताजा मिल जाता है तो और अच्छा है ने तो बहुत कंपणी जूस बनाती है इसका लेकिन यह जो काम करेगा वो जूस से बेहतर काम करेगा और यह पर प्लन है जोगेनिक पुरा आपने आज़ाने के सामने तयार करके इसको पीना है सुबह खाली पेट जिसको कब्ज का समस्या हो भली पे किरीन में भी काम आता है जैसे आपको फोड़ा फुन्सी हो रहा हो या च्छाया टाप का मुझ पर आता हो उसम में बहुत लाव दायक है तो बीमारी अंगिनत ये ठीक करता है अगर सुबह खाली पेट आप पीते हैं तो एमनूटी सिस्टम भी आपका मजगुत कर देता है त तो इसका बहुत रॉम-बॉन काम करता है और अभी हम जूस बनाएंगे इसका दुनों का फिर आप लोगों को जूस देख दिखाएंगे और पी के भी बताएंगे कैसा है जूस क्योंकि वीडियो बनोने वला को है नहीं एक हाथ से ही बना रहे हैं इसले करके ठीक से नहीं बन रहा होगा और अभी मिक्सिम इसको तयार करेंगे और ज्यादा ज्यादा जनकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें कोमेंट करके बताएंगे कि आपको इस जूस से कितना फैदा हुआ एलुवीरा घर-घर में मिल जाता है लेकिन इसको इस्तमाल करने का तरीका आदमी ज्यादा करके जानता है कि मुह में लगाना है लेकिन इसको खाने और पीने के बिसे में नहीं जानते है तो बहुत सारा आदमी है कि ये नहीं जानता है तो ज्यादा ज्यादा सेर करें उसक करके देखे कटीन हो चुका है आमला और एलो बीरा आप इसका करेंगे पिसे यह अब इसमें रखो और इकाने इसानला है स्वाद कैसा है कलवा है खटा नहीं खटा मिठा खटा मिठा खटा मिठा खटा मिठा खटा ठेक पी यो क्या मिठा खटा